कर दोस्तों आज हम आच गें गुजरात के राज़कोट सहर में जीजेफाइश सेंडवीच पीजा सेंटर में आज हम इनका आपको सेंडवीच मेकिंग दिखाने वाल है जो कि किन टाइप में इनका सेंडवीच होता है अभी भाया ने कम्प्लिटली सभी में चीज को हेता है जो अपना बटर है वो पालिश कल लिया है सही से जो कि चीज नहीं था मैं भूल से चीज बोल गया हूं बाकि अभी बटर ही पालिश हो रहा है तो देखलो यह कम्प्लिटली अभी अपना बटर होता है यह पे पालिश कम्प्लिट होता है अभी जो है सभी ब्रेड में ग्र देख्छा बिच्चाओ कॉलटिटी में इसके अंदर मिक्सिंग किया जा रहा है भी आपस तरिकस्स अपने स्टीन होगा अब लो फिस देख सकते हूं इसले इसा विस और सेस्टाइट कर रहा है सबीका सब्सुरान एड किया जायेगा तब सेजवान को भी सही तरीके से मिक्सिंग किया जा रहा है इसके अंदर तो अपना जो भी ब्रेड होता है वो कम्प्लेटली इसमें मिक्सिंग हो जाता है ड़ कि अब ही इसके ओपर टोमेटो के जा रहा है जो कि टोमेटो कटिंग रहते है उसमें एक जार तो अब ही में एड्य के जायेगा तो आथी आप देख सकते हो सामने इतने कंटिटी और इतने बल्क में ये 20 बनन वाब लोंग कर दोखThis के खें कि बार इस बहुरारा है तो देख सकते हो तो देख सकते हो सभी के सभी वेजिटेबल इसमें एड किया जा रहा है तो अभी जो अपना औरेगोंने होता है वो इसके ऊपर एड किया जा रहा है जो कि यह सिंपल औरेगे नुए अब इसमें चाट मसाला एड कर रहा है कुछी सी इसाब से देख सकते हो अभी इसमें फाइनली लिक्विट चीज जो होता है वो डाला जा रहा है यह लिक्विट चीज हो गया देख सकते हो जो कि लिक्विट चीज होता है वो इसमें एड कर दिया गया है कर देख सकते हैं विसमें चीज डिया रहा जाए है तो फाइनल यह पना दों यह पर चीज हो रहता है क्योंकि देख सकते हो भर कहीं डिया ले और टोटल यह 20 पीस में यह बनने वाला है तो आपको लाश्प में दिखाएंगे की सीसाब से इसको मेकिंग क्या जाएगा मुझे बस्तों समय अब जोए इसका क bipolar इसके ऊपर बटर प्लिष किया जा रहा है ताक्य हुपार इसके उपर कर सके जो बंने वाले थे बंने वाला को इसका नाम चीज ब्लास रखा हुआ है जो कि देख सकते चीज और बटर जो रहेता है काफी भर-भर के इसमें मिक्सिंग किया जा रहा है और दोस्तों ग्रीन चटनी के अगर बात करूं तो यह घर में ही बनाते हैं अपने आप से और बाकि इसका कस्टमर रिव्यू यह है कि ग्रीन चटनी का बहुत ही लाजवाब स्वाद रहता इनका जो यह हैंडमेट बनाते हैं तो देखिए अब इस वापिस से आपस में जैसे आपने फर्स्टेप ने देखा था कुछ इसी इसाब से लास्टेप में भी वेसा किया जा रहा है ताकि इसको सही से कवर दे सके तो दोस्तों अभी देख सकते हो ग्रीन चटनी के बाद इसमें सेजवान एड किया जा रहा ह कि देख सकतों सेजवान का एक डबा कमप्लीटली खतम हो चुका है अभी दूसरा डब्बे से सुरुवात किया जा रहा है तो चीजी साब से इसकी ओपनिंग और इसमें एड किया जाएगा फिर यह तो इनका घंटों का काम है एक डबा ऐसे ही मतलब 5-10 मिनित में ही खतम हो और इस जगह का प्रोपर एड्रेस वेसा जो कि तक चोग प्रिस्टल मॉल कालावा रोड तो हफ्ते में सभी दिन रहता है ना वेसा तो दोस्तों अगर आप भी जगह में आने सोच रहे हो अगर आप भी राज़कोट आए हो और आपने अभी तक सेंवीच ट्राई नहीं कि तो आप यहां पर आके प्राई कर सकते हो बाकि मैं आपको इनका फूट रिवीव देने वाला हूं लास्ट में बाकि जहां तक यह देख के जो यह मेकिंग हो रहा है यह देख के यहीं मिल रहा है कि आप डिसपोइंट होके नहीं जाओंगे जो कि इनका सब कुछ चत्मी व कि अब इसमें ठीज डाला जा रहा है कि देख सकते हो सब कुछ म्हूंस इंग्रेडियंघिएंट्स डालें हर कर गये पूरा जो कि प्राeg्स के भद इसाब से आपको वह लिए ंविल रहा है वापी इसका अचीज का डो दल दिया है अब इसको ओवन में तीन सा चार मिनिट तक डाला जाएगा तो वैसे अभी क्वालिटी आपको सही नहीं आ रहे होगी बट उसके लिए माफी चाता हूं बट आप इस रिस का एंजिए जो कि देख सकते हो तो फोर पीसिस में इसको कट किया दाएगा इसके ऊपर और एक उने डाला जाता है तो आप चाहो तो इसको पीजा थाइप भी कह सकते हैं तो इसे मेकिंग बहुत ही खुबतर ही कैसे हुआ है अपर जो अपना चीज बला सेंवीज होता है वो यहां पर तयार होता है कुछ इसी हिसाब से बाकि यह ब्रेड का साइज और मेरा उंगली का साइज देख सकते हो जो कि मेरा हाइट काफी जादा है मतलब 6 फूट तक का हाइट है तो आप सोच सकते हो कि इसका जो आपके ले जो कि बिना चीज के बिना बटर के कोई डिस कंप्लेटली नहीं होता और वही कुछ इसको यूनिक डिस बनाता है तो यहां पर देख सकते हो तो तो मैं एक बार आपको इसका प्रीज उठा के दिखाता हूं तो देखिया काफी चीज ही अपना ये ब्रेड हुआ है जो कि द काफी चीज ही और काफी मयोनी इसमें डाला गया और वेजाड के तो चलिए हम इस्से अपने ग्रीन चत्नी के साथ एड करते है मैं सब एक सथाकर डिक करते हैं तो अब बहुत ही तीजी और बहुत ही स्वास्टी ब्रण अगर आप राजप्टाण नये का सोच रहे हो, तो आप पिस्वी Зांड में आके देख लो, यहां का जो भीट है, ऐत। बाबी इनका सेंड़ीचे आप जो भी टेस्ट करने वाले हो आपको इडिसपोइंट नहीं करने वाले है आपका जन्नी को और भी टेस्ट फूल बना देने वाले है तो गुजर दाने का सोचे हो राथकोड आ रहे हो तो एक बार यह आपके आजाना तो चलिए मैं इस वीडिय में तब तक के लिए जय हीन जय भारत